वेल्कम गाईस कैसे हैं आसा आच्छोंगी सात्यू पाइथन में हम सीख रहे हैं SQLite database को जिसमें आज हम जानेंगे डिलीट कैरी के बारे में तो डिलीट कैरी को आटिकल सिखने के लिए इस वीडियो मन तक बने रहे हैं मेरा नाम है मनुर्श कुमार और आप देख रहे हैं Computer Guru चैनल तो चलिए सीख लेते हैं तो देखिए जहां पर हमने सीखा था Select Carry को मैंने वही फाइल ओपन कर लिए यहां पर मैंने सबसे पहले तो आपको यहां पर बताया था डेटाबेस हमने इंशर्ट कराना है इंशर्ट कैरी सीखा था फिर हमने Select Carry सीखा यहां पर अब हम सीखेंगे कि Delete Carry को कैसे हम Implement करें Python के अंदर तो मैं आपको यह बता दूँ कि Delete Carry का syntax एक दम MySQL के syntax जैसा होता है और 13 और मेरे पास बहुत सी रिक्वेस्ट आती है कि सर MySQL को स्टार्ट कीजिए तो मैं सभी के लिए बता दूँ कि हम MySQL जरूर स्टार्ट करेंगे लेकिन उससे पहले आप देखे हमने Python भी शुरूर किया हुआ है हमने PHP भी चलाया हुआ है और साथ-साथ हम MySQL को नहीं ले सकते इन दोनों मैं से कोई भी एक सीरीज कंप्लेट होते ही हम तुरंत MySQL स्टार्ट कर देंगी तो हम Select Kari को Open कराते हैं यहां पर हम देखते हैं कितने रिकोर्ड यहां पर सेव किया है तो उसके लिए हम इसको रन करा लेंगे Select Kari को तो आप यहां देखो कि हमने यहां पर छे चेक कर पाएंगे तो डिलीट करेंगे हम सेंटक्स कैसे लिखेंगे उसके लिए मैंने नई फाइल यहाँ पर कर देता हूं और यहां पर हम सबसे पहले तो यूजर का input लेंगे कि हमने कितने नंबर का record डिलीट कराना है यानि कि कौन सी id हमने डिलीट करानी है वो id नंबर से डिलीट कराना है हमने sale नंबर से डिलीट कराना है नीम से डिलीट कराना है तो यहाँ पर record देखे मेरे पास क्या क्या है मेरे पास यहां पर है id, name, class और email यही हमने लिए थे तो हम id से ही यहां पर delete कराएंगे कि हम कितने नमबर की id का record को delete कराना चाहते हैं तो उसके लिए simple सा हम यहां पर एक user का input लेंगे तो उसके लिए एक variable ले लेते हैं मैं करता हूँ delete id, यहां पर मैंने करता है d id और कर देंगे input और input के अंदर हम क्या message लेना चाहते हैं, enter id here यहां पर id लिखे जो आपने delete करानी है, यह हमने message यहां पर input में दिया और user जैसे input डालेगा, तो वो वाली id वहां से delete हो जाए, उसके लिए हम syntax लिखेंगे हम यहां पर call करेंगे count को और इसको कराएंगे हम execute, ठीक है सिद्ध हम execute कराके और यहीं पर जैसे हमने select को किया था, इसी परकार से हम यहां पर करेंगे delete को, delete from, कहां से delete करना है हमने, हमने st वाली file बनाई है वो, ठीक है उस database का क्या नाम दिया हमने, database का नाम तो हमने दिया है SQL database और इसके अंदर जो हमने student table बनाई है, उसका नाम हमने दिया है st, st के अंदर where कहां से, तो उसके लिए type करेंगे where हमने id, वो id कहां पर है, equal to और यहां पर हम देंगे कि वो id कहां पर है, साथ में ID तो हमने दे दी, ID से कराना है और साथ में हमने ये variable भी ले ले लेना है तो इसको भी CONCUT कराएंगे यहां पर हम करेंगे DID और commit यूज़ कर लेंगे हम करेंगे CON.COMMIT क्लोज करा देते हैं CON को यह हमने कहां पर करा दिया यह brackets यहां पर रह गई last में आएंगे और अब करेंगे यहां पर CON.CLOS बस एक बार इसको run करा के देख लेते हैं वापस से हम जाएंगे run के अंदर यहां से run कराएंगे हमने नाम इसको save किया है delpy के नाम से delpy को हम run करा देंगे देखो यहां पर सबसे पूछ रहा है enter ID here हमने कौन सी ID से वो record delete कराना है या कौन सी ID को delete कराना है तो मैं यहां पर करना चाहूँ 5 नंबर को enter प्रेस कराएंगे तो देखो यहां पर फिलाल कोई error नहीं इसका मतलब वो ID वहां से delete हो चुकी है एक बद चेक करें हम select py में जाएंगे और यहां से इस program को हम run कराएंगे run select py को run करा देते हैं हम यहां पर यहां से run करा देते हैं यहां से select को run कराते हैं तो देखो यहां से 5 नंबर record खतम हो चुका है आप db browser में देखना चाहेंगे तो देखो यहां पर इसको हम पहले refresh करते हैं तो रन कराएंगे वापस जाकर के रन के अंदर और डिलीट वाले को रन कराएंगे यहां पर हम यूजर इंपूट के अंदर डाल देंगे छे नमबर और एंटर प्रेस कराएंगे हो गया छे नमबर डिलीट फिर से रन कराके देखते हैं किसको रन कराना है हमने इस बार हमने कराना है सेलेक्ट कैरी को लीजिए यहां से छे नमर बेडिलीट हो गया राइट बिल्कुल सिंपल था जैसे माइस्कुल लेदी आपने सीखा है वहां पे जिस प्रकार सेंटेक्स यूज करते हैं डिलीट कैरी का सेम टू सेम पाइफन के अंदर एक्ष्कुलाइट के अंदर वही सेंटेक्स यूज करेंगे अब हमने डेटा बेस को अपडेट भी करना होता है तो नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे अपडेट करें को राइट आइप वीडियो आपको जूर अच्छा लगा हुगा इसी प्रकार अच्छे च्छे वीडियो देखते रहने के लिए मार साथ बने रहे हैं हमारी वीडियो को ज्यादा ज्यादा हम दोस्तों में शेयर करें में लाइक करें और यह दिन नए आप मैंचल पर तम सब्सक्राइब जरू कर लें